छह फूल जो हमारी सेहत के लिए किसी खजाने से कम नहीं हैं। आइए जानते हैं इनसे मिलने वाले फ़ायदे के बारे में। नंबर एक, गुड़हल। गुड़हल का फूल ज़्यादातर सभी के घरों में मिल जाता है, पर कुछ ही लोग इसके फ़ायदों के बारे में जानते हैं। इस फूल को खाने से बढ़ा हुआ रक्तचाप यानी कि ब्लड प्रेशर कम होता है और यह फूल हमारे कोलेस्ट्रॉल को भी नियंत्रित रखता है। यह फूल ज़मीन के साथ साथ गमलों में भी बड़ी आसानी से उग सकते हैं। तो अगर आपके पास यह फूल नहीं है तो अभी आप इसको लगा लीजिए। नंबर दो, गुलाब। गुलाब मुख्य तौर से दो प्रकार के होते हैं, भारतीय देसी गुलाब और विदेशी गुलाब। पर भारतीय देसी गुलाब अपनी खुशबू और फ़ायदे के लिए मशहूर है। हर रोज़ देसी गुलाब की दो से तीन पंखुड़ियाँ खाने से डिप्रेशन और एंजाइटी जैसी बीमारियों में राहत मिलती है। इसी के साथ साथ इस फूल को देखने मात्र से ही मन शांत और प्रसन्न रहता है। इस फूल को कलम यानी कि कटिंग से बड़ी आसानी से उगाया जा सकता है। नंबर तीन, कैमोमाइल। यह एक खूबसूरत सफ़ेद फूलों वाला ऐसा पौधा है जिसे आपको अपने घर पर ज़रूर लगाना चाहिए। इसके फूलों की आप चाय भी बना सकते हैं और यह फूल काफ़ी सारी आयुर्वेदिक दवाइयाँ बनाने में भी इस्तेमाल किया जाता है। इस फूल की पंखुड़ियाँ खाने से अनुचित पाचन और हार्ट अटैक जैसी बीमारियाँ दूर रहती हैं। इस फूल को बीज की मदद से बेहद आसानी से गमलों में भी उगाया जा सकता है। नंबर चार, डेंडलियन। यह पौधा अंग्रेजी में डेंडलियन और हिंदी में सिंह प्राणी के नाम से जाना जाता है। इस पौधे के फूल हल्के पीले रंग के होते हैं और यह एक खरपतवार प्रजाति का पौधा है, जिस वजह से यह पौधा पूरे भारत में आसानी से उग जाता है। इस पौधे के काफ़ी सारे फायदे भी होते हैं, जैसे कि यह पौधा तेजी से भूख को बढ़ाता है और मांसपेशियों में होने वाली अकड़न से भी राहत दिलाता है और लिवर की समस्याओं को दूर करके लिवर को स्वस्थ रखता है। नंबर पाँच, गेंदा। अंग्रेजी में इस फूल को मैरीगोल्ड के नाम से जाना जाता है। यह फूल पीले और नारंगी रंग के बेहद ही खुशबूदार फूल होते हैं। इस फूलों के भी काफी सारे फायदे होते हैं। यह सूजन कम करने में काम आता है, मधुमेह खत्म करता है, बुखार को भी ठीक करता है और आंखों के लिए भी यह काफी उपयोगी फूल होता है। गेंदे के फूल त्वचा में होने वाली जलन को भी ठीक कर सकते हैं। इन फूलों को भी गमलों में बेहद आसानी से उगाया जा सकता है। नंबर छह, सूरजमुखी। सूरजमुखी फूल की खास बात यह है कि यह फूल सूरज के चारों तरफ घूमती है, यानी जिस जिस ओर सूर्य घूमता है, इसलिए इसका नाम सूरजमुखी है। सूरजमुखी के जड़, पत्ता, फूल और बीज के आयुर्वेद में काफी सारे फायदे बताए गए हैं। यह फूल दांत में होने वाले दर्द, कान के दर्द और सर दर्द से राहत दिलाता है।